हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल में। इस वीडियो में हम लोग अपने E-Commerce project का registration form design करेंगे, जिसमें हम लोग यूज़र को रजिस्टर कराएंगे। और फ्रेंड्स, बहुत सारे लोग बोल रहे थे कि वीडियोस की जो लेंथ है वो थोड़ा सा बड़ी हो रही है, तो ऑब्वियस सी बात इतनी सारी चीज़ें आपको बतानी होती हैं तो थोड़ा सा वीडियो की लेंथ लंबी हो जाएगी। सो मैं इस वीडियो से कोशिश करूंगा कि वीडियो की लेंथ हमेशा शॉर्ट रखने की कोशिश करूंगा, मतलब मोस्टली 10 से 15 मिनट की वीडियोस रखने की कोशिश करूंगा और ज़्यादा लंबी वीडियो रखने की कोशिश मैं नहीं करूंगा। तो होपफुली आप समझ जाएंगे और मैं वीडियो को ज़्यादा पार्ट्स में कर दूंगा, इट्स ओके, बट वीडियो की जो लेंथ होगी मैं मोस्टली कोशिश करूंगा 10 टू 15 मिनट्स ही रखूं। तो हम लोग इस वीडियो में registration form फटाफट डिज़ाइन कर लेते हैं। तो ये हमारा होम पेज, सबसे पहले यहाँ पे लगाते हैं एक नैब बार, एक नैब बार लगाते हैं, सिंपल बूटस्ट्रैप का नैब बार लगाते हैं। तो हम लोग यहाँ पे आ जाते हैं और सिंपली ये बूटस्ट्रैप की साइट है, आप गूगल से सर्च कर सकते हो। यहाँ पे हम लोग सर्च करेंगे नैब बार, ठीक है, नैब बार। और एक कंपोनेंट है नैब बार जो कि बूटस्ट्रैप में मिला हुआ है ऑलरेडी, ये देखिए, ठीक है, ये बूटस्ट्रैप बार, बूटस्ट्रैप का कंपोनेंट है। सिंपली हम लोग क्या करेंगे, इसी कंपोनेंट को यूज करेंगे, ठीक है। देखिए कैसे, इस कंपोनेंट को सिंपली कॉपी कर लेंगे और यहाँ पे कहीं भी पेस्ट नहीं करेंगे, ये चीज याद रखिएगा। हम लोग यहाँ पे आएंगे और एक कंपोनेंट बनाएंगे नैब बार का, ठीक है। तो हम लोग कंपोनेंट पे राइट क्लिक करेंगे, न्यू पे चलेंगे और यहाँ पे जेएसपी बना लेंगे और जेएसपी में हम लोग ले देंगे यहाँ पे नैब बार, ठीक है, navbar navbar dot JSP बना लेंगे सिंपली, और इसके अंदर का सारा कंटेंट हटा देंगे और अपने नैब बार के कंटेंट को सिंपली हम लोग पेस्ट कर देंगे। सो ये बेसिकली हमारा एक कंपोनेंट का काम करेगा, कंपोनेंट का काम करेगा। दैट मीन्स इस वाले पेज को हम लोग कहीं भी यूज कर पाएंगे। जैसे फॉर एग्जाम्पल इस वाले पेज को हमें होम पेज पे लाना है, तो होम पेज हमारा इंडेक्स डॉट जेएसपी, इसको ओपन करेंगे और हमें हेलो वर्ल्ड के ऊपर दिखाना है। दैट मीन्स यहाँ पे दिखाना है, यहाँ पे दिखाना है हेलो वर्ल्ड के ऊपर, जस्ट यहाँ पे आ जाए, ठीक है। तो हम लोग अपने इस नैबबार कंपोनेंट को यहाँ पे यूज कर सकते हैं। यूज करने का सिंपली मतलब है वहां उसको इंक्लूड करना पड़ेगा। कैसे करेंगे, हम लगाएंगे less than percentage at the rate include directive और हम लिख देंगे यहाँ पे फाइल, फाइल हम लिखेंगे जो हमारा कंपोनेंट है उसके अंदर navbar डॉट जेएसपी, ठीक है। जैसे आप सेव करोगे और आके रिफ्रेश करोगे तो आप देखोगे आपका यहाँ पे नैबबार आ चुका है, ठीक है। आप देखोगे यहाँ नैबबार आ चुका है और नैबबार में यहाँ पे नैबबार लिखा है, होम लिखा है, सर्च लिखा है, ठीक है, ये सारी चीजें लिखी है। तो नैबबार को थोड़ा सा अच्छा बना देते हैं। अगर इसको अबाउट, अबाउट पे ले जाना चाह रहे हो तो आप इसको अबाउट पे भी ले जा सकते हो, सिंपली कॉपी कर दो और अबाउट पेज पे जाके सिंपली आप अबाउट पेज के यहाँ पे पेस्ट कर सकते हो। तो ये अबाउट पेज पे भी ये इंक्लूड हो जाएगा, ठीक है। तो अब कंपोनेंट पे यहाँ पे सबसे पहले हम अपनी वेबसाइट का नाम कर देते हैं, तो थोड़ा सा डिजाइनिंग कर लेते हैं नैबबार को। सबसे पहले हम लोग जहां नैबबार लिखा है वहां अपनी वेबसाइट का नाम लिखेंगे माई कार्ड, ठीक है, माई कार्ड। और सिंपली आप देखोगे रिफ्रेश करोगे तो माई कार्ड आ गया। होम वाले, होम वाले को रहने देते हैं, कोई इशू नहीं, लिंक को हटा देते हैं, ठीक है। तो ये हमारी लिंक है, यहाँ से लेके यहाँ तक इसको हम लोग हटा देते हैं। और ड्रॉप डाउन, ये वाला ड्रॉप डाउन इसको रहने देते हैं, इसको कैटेगरीज कर देते हैं या कुछ और सेक्शन कर देंगे, ठीक है। यहाँ पे जहाँ ड्रॉप डाउन लिखा है वहाँ पे लिख देते हैं कैटेगरीज। बाद में ये चीज़ डायनेमिक ला देंगे हम लोग, ठीक है। बाद में ये चीज़ हम लोग डायनेमिक ला देंगे, तो इस ओ को इधर से हटा देते हैं, ठीक है, थोड़ा सा बड़ा भी कर लेते हैं। और अगर मैं रिफ्रेश करूँ तो आप देखोगे कैटेगरीज आ गया, ठीक है। यहाँ पे हम लोग कैटेगरीज अपनी दे देंगे, ठीक है। उसके बाद अगर आप देखोगे तो यहाँ पे एक डिसेबल्ड है, ठीक है, तो डिसेबल वाला ये है मेरा, डिसेबल को मैं यहाँ पे कर देता हूँ कुछ और, ठीक है। यहाँ पे या डिसेबल को हटा देंगे, जब ज़रूरत पड़ेगी तो हम लोग यूज़ कर लेंगे, अभी तो फिलहाल हमें कोई ज़रूरत नहीं इसकी, तो डिसेबल हट गया, ठीक है। अब हम लोग क्या करते हैं, इस सर्च बार को बीच में लाते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो सर्च बार को बीच में आप ला सकते हो, जहाँ यहाँ पे ज़रा देखते हैं, लिखते हैं M L auto, M L auto, और अगर मैं रिफ्रेश करता हूँ तो ठीक है, तो एम एल ऑटो तो काम नहीं करा। तो बेसिकली हम लोग क्या करते हैं, फिलहाल इस सर्च बार को हटा देते हैं, ठीक है। फिलहाल इस सर्च बार को हटा देते हैं क्योंकि अभी तो मुझे सर्च बार चाहिए नहीं, बाद में जब चाहिए होगा तो हम लोग फिर से लगा लेंगे, ठीक है। और यहाँ पे मैं दो बटन बनाऊंगा, लॉग इन और रजिस्टर की, ठीक है। देखेंगे कैसे, तो हम लोग एक यूएल बनाएंगे यहाँ पे, देखेंगे एक यू एल बनाएंगे, ठीक है, एक यूएल बनाएंगे सिर्फ एक यू एल, ठीक है। एल आई को अभी तो अभी तो हटा देते हैं एल आई को, और इस पर मैं दे दूंगा क्लास नैव, इसमें मैं क्लास दे दूंगा नैव फी वाली क्लास, ठीक है, nav bar nav M R auto, ठीक है। तो यहाँ पे आएंगे और सिंपली क्लास लगाएंगे, class nav bar nav, nav bar nav, और और ऊपर कौन सी क्लास लगी थी, एम आर ऑटो, ठीक है, एम आर ऑटो। तो अगर मैं रिफ्रेश करता हूँ तो आप देखोगे अभी इसमें तो मैंने कुछ कंटेंट ही नहीं लिखा, ठीक है। तो यहाँ पे मैं एम आर ऑटो की जगह एम एल ऑटो लिखता हूँ, जिसे राइट पे ले जाना होगा तो आप हमेशा एम एल ऑटो यूज करोगे। अब यहाँ पे एक लिंक लाते हैं, ठीक है, तो हम लोग लाएंगे लिंक लाएंगे, कौन सी लिंक लाएंगे भाई, आ, हम लोग लिंक ले आते हैं, ये तो होम वाली लिंक है, ठीक है, तो होम वाली लिंक ही कॉपी कर लेते हैं, कोई इशू नहीं, होम वाली लिंक कॉपी कर लेते हैं, यहाँ पेस्ट कर देते हैं, ठीक है। और होम वाली लिंक में कुछ चेंजेस कर लेते हैं, होम को कर देते हैं हम लोग लॉगिन, और ये स्पैन हटा देते हैं यहाँ से, ये स्पैन हटा देते हैं, और हम लोग इसके एचरेफ भेज देते हैं लॉगिन, लॉगिन डॉट जे और इसी का एक और कॉपी बना लेते हैं, ठीक है। तो आपको सिंपली करना क्या है, इसको सेलेक्ट कर लेना है और कंट्रोल शिफ्ट डाउन की, ठीक है, और यहाँ पे कर देते हैं रजिस्टर, अगर नया यूजर है तो रजिस्टर करेगा, और इसको ले चलेंगे रजिस्टर डॉट जे एस पी पे, रजिस्टर डॉट जे एस पी पे, और सिंपली मैं आके यहाँ पे रिफ्रेश करूंगा तो आप देखोगे लॉगिन और रजिस्टर का दो और पेज, दो और ऑप्शन बन गया। अगर आप लॉगिन पे क्लिक करोगे तो लॉगिन डॉट जे एस पी पे चले जाओगे, और अगर आप रजिस्टर पे क्लिक करोगे तो रजिस्टर डॉट जे एस पी पे चले जाओगे। परफेक्ट। अब थोड़ा सा मैं इसको सेंटर पे लाने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। तो आप देखोगे वो करेंगे क्या, हम यहाँ से लेकर के और नीचे तक का, यहाँ तक का सब कुछ मैं कट कर लूंगा, क्योंकि मुझे इसको रखना है एक नए डिव में, कंटेनर में, ठीक है। तो कंटेनर क्या करेगा, हल्का सा ये पैडिंग दे देगा, देखिएगा, ठीक है। तो सारी चीज़ें मैंने कंटेनर के अंदर रख दी सब कुछ सेलेक्ट करने के बाद, ठीक है। और अगर मैं रिफ्रेश करता हूँ तो आप देखोगे ये सेंटर पे आ गया परफेक्टली, मुझे ऐसा ही एग्जैक्टली चाहिए था। अब इसका हम लोग बैकग्राउंड हल्का सा चेंज कर देते हैं, तो हम लोग यहाँ पे आएंगे और हम लोग सर्च करेंगे मटेरियल कलर, ठीक है, मटेरियल, मटेरियल, ठीक है, मटेरियल कलर्स, ठीक है, मटेरियल कलर्स, क्योंकि कलर्स वहाँ से मुझे अच्छे अच्छे मिल जाएंगे, ठीक है। तो आपको जो पहली वेबसाइट ओपन होगी उसको ओपन कर लीजिएगा और यहाँ पे आप अपना एक बैकग्राउंड कलर चूज कर लीजिए अच्छे से, जो भी आपको अच्छा बैकग्राउंड कलर लगे वो चूज कर लीजिए। मैं ये इंडिगो यूज़ कर लेता हूँ, ठीक है, इंडिगो या डीप पर्पल यूज़ कर लीजिए, आपकी मर्जी जो यूज़ करना चाह रहे हैं। इसको कॉपी कर लीजिए और अपने सी एस एस में आ जाइए, सी एस एस, ठीक है। और यहाँ पे दे देते हैं, एक क्लास बना लेते हैं custom dash B G, custom dash B G, और हम लोग लिख देते हैं बैकग्राउंड और अपना बैकग्राउंड, और यहाँ पे लगा देंगे इंपॉर्टेंट, जिससे हमारे इसको प्रायोरिटी ज़्यादा मिले, ठीक है, इसको हमारे प्रायोरिटी ज़्यादा मिले। तो कस्टम बीजी, फिर हम लोग बैकग्राउंड और अपना बैकग्राउंड इंपॉर्टेंट, ठीक है, सेव कर लेंगे। अब इसको हम लोग navbar पे यूज़ करेंगे। सो हमारा navbar यहाँ पे, और हम लोग यहाँ पे आके यूज़ करेंगे कस्टम, ठीक है, बीजी, और आके रिफ्रेश करेंगे तो आप देखोगे कि हमारा जो navbar है वो, ठीक है, एक सेकेंड एक सेकेंड, ठीक है। तो हम लोग क्या करते हैं, यहाँ से लाइट हटा देते हैं, ठीक है, लाइट हटा देते हैं और हम लोग आके फिर से रिफ्रेश करते हैं, ठीक है। तो आप देखोगे बैकग्राउंड चेंज हो गया इसका, बट इसका जो टेक्स्ट है व्हाइट करना है तो सिंपली आपको ये जो navbar लाइट है इसको कर दीजिएगा आप navbar डार्क, ठीक है। इतना करने से आपका देखोगे navbar क्या हो जाएगा, इसका navbar का कलर, टेक्स्ट कलर व्हाइट हो जाएगा, परफेक्ट है। तो इतना सारी चीजें मोस्टली मुझे लगता है समझ में आ गई। अब आपको सिंपली करना क्या है, जैसे आप रजिस्टर पे क्लिक करोगे आपको चलना है रजिस्टर डॉट जे एस पी, तो हमें एक पेज बनाना है रजिस्टर का, ठीक है, रजिस्टर का आ जाते हैं। तो सिंपली सबको पहले बंद कर देते हैं, ठीक है, बहुत आसानी से और बहुत सिंप्लिसिटी से आप करिए चीज़ों को। तो हम लोग वेब पेजेस पर राइट क्लिक करेंगे, न्यू पे चलेंगे और पेज बना लेंगे रजिस्टर डॉट जे एस पी, ठीक है, रजिस्टर डॉट जे एस पी। तो हम लोग लिखेंगे यहाँ रजिस्टर डॉट जे एस पी नहीं लिखना, रजिस्टर डॉट जे एस पी खुद से यहाँ पे आ गए। अगर आप इक्लिप्स यूज कर रहे हो तो आपको लिखना पड़ेगा, ठीक है, फिनिश कर देते हैं आगे रजिस्टर डॉट जे एस पी। तो रजिस्टर डॉट जे एस पी में आपको navbar तो चाहिए चाहिए, सबसे पहले आपको सी एस एस चाहिए। तो यहाँ पे सबसे पहले हम लिख देते हैं registration, new user, new user, और आपको यहाँ पे सबसे पहले सारा सी एस एस चाहिए। तो हम लोग क्या करते हैं, अपने इंडेक्स पेज से सी एस एस वाला कंपोनेंट उठाते हैं, जिसमें हमको सी एस एस और जे एस मिल जाएगा, परफेक्ट है। उसके बाद navbar वाला कंपोनेंट उठाते हैं, ठीक है, navbar वाला कंपोनेंट, तो हमें navbar भी मिल जाएगा बेसिकली, ठीक है। अब हमें क्या करना है, अब हमें यहाँ फॉर्म बनाना है। तो फॉर्म बनाने के लिए हमें डेटाबेस चाहिए भाई, कौन कौन सी चीज़ लेनी है आप यहाँ से भी देख सकते हो, अपनी एंटिटी से यूज़र के लिए चेक कर सकते हो। सबसे पहले आपको चाहिए होगा, देखो आईडी तो चाहिए नहीं, आईडी हम लोग ऑटो जनरेट कर रहे हैं, नाम चाहिए, ईमेल चाहिए, पासवर्ड चाहिए, फ़ोन चाहिए, ठीक है। तो यहाँ से देखते के काम करते हैं, ठीक है। सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, आप देखोगे तो मैं लिखूंगा डेव क्लास, ठीक है, डेव क्लास एक रो बनाऊंगा और रो बनाऊंगा, इसके अंदर एक कॉलम बनाऊंगा, ठीक है, कॉल एम डी सिक्स, तो बारह ग्रिड में से छः ग्रिड इसको दे रहा हूँ और शिफ्ट करूंगा मैं, ऑफसेट लिखूंगा, ऑफसेट ऑफसेट एम डी थ्री, ठीक है, परफेक्ट है। और मैं सारा फॉर्म इसी के अंदर डिजाइन करूंगा। देखें कैसे, सिंपली आपको लगाना है एक फॉर्म टैग, ठीक है। फॉर्म को कहाँ भेजना है वो सब चीज़ बात की बात है। और सिंपली हम लोग आएंगे और यहाँ से बूटस्ट्रैप से फॉर्म को सर्च करेंगे, ठीक है, फॉर्म सर्च करेंगे। यहाँ से एक फील्ड हम लोग उठाएंगे, ठीक है, या फिर ईमेल आईडी को ले सकते हो, बट फिलहाल मैं सिर्फ सिंगल फील्ड ले रहा हूँ, यहाँ से लेकर यहाँ तक का, ठीक है। देखिएगा आ जाएंगे और यहाँ पे पेस्ट कर देंगे, ठीक है। ये सिर्फ सिंगल फील्ड है नेम के लिए, ठीक है। तो अगर हम यहाँ पे आके और अपना रजिस्ट्रेशन पेज ओपन करते हैं रजिस्टर डॉट जे एस पी, तो आप देखोगे एक ईमेल वाला फील्ड मुझे मिल गया। और इसकी विड्थ थोड़ा सा ज़्यादा बड़ी है तो थोड़ा सा छोटा भी कर सकते हैं। तो हम लोग क्या कर सकते हैं, रजिस्टर पेज पे जो देखिए सिक्स है, इसको हम लोग क्या कर देते हैं, फोर कर देते हैं और इसको हम लोग फोर शिफ्ट कर देते हैं। तो अगर हम लोग इस बार रिफ्रेश करते हैं तो आप देखोगे अब ठीक है। इसको बस ऊपर से नीचे हल्का ले आएंगे, तो ऊपर से नीचे लाने के लिए सिंपली आप रो पे लगा दीजिए margin top five, margin top five, और अगर आप देखोगे तो रजिस्ट्रेशन, ठीक है। तो सबसे पहले यूज़र का नाम है, तो मुझे यूज़र का नाम लिखना है, तो यहाँ पे लिख देंगे यूज़र नेम, ठीक है, यहाँ लिख देंगे यूज़र डैश नेम, परफेक्ट है। और आप देखोगे कुछ चीज़ें और करनी पड़ेंगी, देखो टाइप, ठीक है, फॉर और आईडी चेंज करनी है, तो आप देखो यहाँ सेलेक्ट करो और फिर आप क्या करो, कंट्रोल शिफ्ट दबा के यहाँ सेलेक्ट करो, ठीक है, और इसको हटा दो, दोनों साथ में हट जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं। और इसकी आईडी आप दे दो, नेम है ये, और टाइप भी टेक्स्ट कर दो, टाइप भी टेक्स्ट कर दो, और बस इस वाले टेक्स्ट को हम लोग हटा देंगे, ठीक है। तो हमें दो ही चीज़ चाहिए और इसमें प्लेस होल्डर यूज़ कर लेंगे, ठीक है। प्लेस होल्डर कैसे यूज़ करेंगे भाई, देखो यहाँ पे लिखेंगे प्लेस होल्डर और लिख देंगे एंटर here. तो बेसिकली हमारा एक फील्ड डिज़ाइन हो गया, ठीक है, एक फील्ड डिज़ाइन हो गया, देखोगे यूज़र ने। इस तरह यूज़र ईमेल की बटन चाहिए तो आप सिंपली इसको सेलेक्ट करोगे और control shift down arrow, email हो गया। अब आपको यहाँ ईमेल करना है, ठीक है, और यहाँ भी ईमेल करना है और टाइप पे भी ईमेल करना है। तो हम लोग मल्टीपल कर्सर यूज़ कर रहे हैं, ठीक है, और हम लोग यहाँ पे ईमेल कर देंगे और यहाँ भी हम लोग ईमेल कर देते हैं, ठीक है, यूज़र ईमेल। तो अगर रिफ्रेश करते हैं तो आप देखोगे यूज़र ईमेल, तो नाम ईमेल, नाम ईमेल हो गया। अब देखते हैं क्या है, नाम ईमेल पासवर्ड, ठीक है। तो एक पासवर्ड के लिए भी लेते हैं, फिर से आप इसको सेलेक्ट करोगे कंट्रोल शिफ्ट डाउन, ठीक है, तो आप देखोगे यहाँ पासवर्ड करना है, यहाँ पासवर्ड, यहाँ पास, सब जगह पासवर्ड। तो आप कंट्रोल शिफ्ट यहाँ क्लिक करोगे, यहाँ क्लिक करके इसको हटा दो, यहाँ क्लिक करोगे, यहाँ भी पासवर्ड कर देंगे, यहाँ भी पासवर्ड कर देंगे, ठीक है। बैक कर दीजिए और लिख दीजिए यहाँ पे पासवर्ड, सेव कर दीजिए और आके रिफ्रेश करिए, आप देखोगे परफेक्ट। तो पासवर्ड भी हो गया। नेक्स्ट चीज फ़ोन, ठीक है, तो आप फ़ोन नंबर भी ले सकते हो। आ जाते हैं एग्जैक्टली उसी नम, हम लोग क्या करते हैं एग्जैक्टली उसी की तरह फिर से हम लोग अपने एक फील्ड को सेलेक्ट करेंगे। कैसे सेलेक्ट कर लीजिए, control shift down arrow, perfect है। और हम लोग क्या करते हैं यहाँ पे यूज़र पासवर्ड था, इसको भी चेंज करना है तो यहाँ पे क्लिक करेंगे, फिर कंट्रोल शिफ्ट यहाँ पे चेंज करेंगे, या यहाँ पे टाइप पे नहीं चेंज करेंगे, यहाँ पे चेंज करेंगे और यहाँ पे चेंज करेंगे। तो यूज़र यूज़र फ़ोन, यूज़र फ़ोन, और टाइप जो होगा वो नंबर होगा, ठीक है, टाइप नंबर होगा। परफेक्ट है। रिफ्रेश करते हैं तो आप देखोगे फ़ोन नंबर भी बन गया। तो बेसिकली इतनी सारी चीज़ें होंगी। फ़ोन नंबर के बाद हमारा बचा क्या है, यूज़र पिक है, तो पिक बाद में हम लोग अपडेट करा देंगे। बाय डिफ़ॉल्ट एड्रेस ले लेते हैं, तो एड्रेस अगर आपको डालना है तो एड्रेस ले लीजिए। एड्रेस लेने के लिए सिंपली आप क्या करोगे, एक और फील्ड इसको बना लोगे, बट यहाँ पे चीज़ इंपॉर्टेंट है लेवल में, तो आपका यहाँ पे आ जाएगा यूज़र एड्रेस, ठीक है, यूज़र एड्रेस, बट इनपुट हम लोग बदलेंगे, ठीक है, इनपुट बदलेंगे। यहाँ पे यूज़ करेंगे हम लोग टेक्स्ट एरिया, ठीक है, तो आप यहाँ पे यूज़ कर लोगे टेक्स्ट एरिया और क्लास यूज़ करोगे form dash control, form dash control, और प्लेस होल्डर यूज़ करोगे यहाँ पे एंटर योर एड्रेस। देखते हैं, रिफ्रेश कर देते हैं और सेव कर देते हैं और रिफ्रेश कर लेते हैं, तो आप देखोगे एड्रेस आ गया। इसकी हाइट हल्का सा हम लोग बड़ी भी कर सकते हैं, ऐसे कुछ एज सच यहाँ तक का, ठीक है, बड़ी कर सकते हैं। आ जाते हैं, बड़ी कर देते हैं हाइट। यहाँ पे सिंपली आपको स्टाइल लगानी है और हाइट वाला लगाना है, हाइट कर देना आपको 300 पिक्सल, 300 पिक्सल सेव कर दीजिए, रिफ्रेश कर दीजिए, ठीक है। तो कुछ ज़्यादा ही बड़ी हो गई, तो 300 पिक्सल को चेंज करके आप 200 पिक्सल कर देते हैं, ठीक है, 200 पिक्सल, और हम लोग क्या करते हैं, रिफ्रेश करते हैं, तो आप देखोगे बस यहाँ पे सबमिट बटन बना देते हैं और यहाँ पे एक हेडिंग दे देते हैं कि रजिस्टर here या साइन अप here, ठीक है। तो हम लोग सबमिट बटन बनाने के लिए सिंपली आप इस फील्ड के अंदर आ जाओगे और एक लगाओगे डिव कंटेनर क्लास, ठीक है, डिव कंटेनर क्लास। और यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे हम लोग बेसिकली एक बटन बना लेंगे। देखिए हम लिखेंगे बटन, बटन जो होगी उस पर लिखा होगा register here, register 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 लिखा होगा। बटन पे कुछ क्लासेस लगी होंगी, लिखेंगे class B T N, B T N outline success, B T N outline success. आप देखोगे तो एक बटन बन गई नीचे, ठीक है। और एक और बटन बना लेते हैं, तो इसी को कॉपी मत कर लेते हैं। सिंपली आपको करना क्या है, कंट्रोल शिफ्ट डाउन एरो, ठीक है, हो गया। यहाँ लिख देते हैं रीसेट, ठीक है। आप देखोगे तो एक रीसेट बटन भी बन गई, ठीक है। बस हम लोग क्या करते हैं, इसको वार्निंग कर देते हैं। यहाँ सक्सेस है, इसको हम लोग क्या कर देते हैं, वॉर वॉर वार्निंग, और हम लोग रिफ्रेश कर देते हैं। अब इसको सेंटर पे करने के लिए सिंपली क्या करेंगे, हम लोग कंटेनर पे लगा देंगे text dash center, text dash center, refresh कर देंगे तो आप देखोगे सेंटर पे परफेक्ट है। यहाँ पे एक हेडिंग दे देते हैं, बस डिजाइन हो गया फॉर्म। तो फॉर्म के अंदर आ जाओ, चाहे कॉलम के अंदर आ जाओ, आपकी मर्जी, कॉलम के अंदर आ जाओ। और यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, एच थ्री लिखते हैं और लिख देते हैं sign up here, sign up here, ठीक है, साइन अप here. आप देखोगे तो आपकी हेडिंग भी आ गई। इसको सेंटर पे शिफ्ट करते हैं तो यहाँ पे कुछ क्लासेस लगाएंगे, क्लास लगाएंगे, लिखेंगे क्लास लिखेंगे, क्लास लिखेंगे टेक्स्ट सेंटर, टेक्स्ट सेंटर, और लिखेंगे मार्जिन वाई, ऊपर नीचे से मार्जिन थोड़ा सा दे देंगे तो आप देखोगे हल्का सा सेंटर पे आ जाएगा और नीचे भी आ गया, तो साइन अप here आ गया, ठीक है। तो मोस्टली चीज़ें मुझे लगता है कवर हो गई हैं, ठीक है। तो हम लोगों ने फॉर्म सिंपली बना लिया। अब आप बंदा होम पेज, ठीक है, जैसे आप होम पे रहोगे, जब कोई प्रोजेक्ट चलाएगा तो आपका खुलेगा होम पेज। रजिस्टर पे क्लिक करके सिंपली आपका रजिस्टर पेज ओपन हो सकता है। इसको थोड़ा सा और अच्छा क्रिएट कर सकते हैं अगर इस सबको हम लोग कार्ड के बीच में रख दें। कैसे देखिए, आप अपने फॉर्म को सेलेक्ट कर लीजिए, तो यहाँ से हेडिंग के साथ और यहाँ पे क्लिक कर लीजिए और जहाँ फॉर्म बंद हुआ है यहाँ पे शिफ्ट क्लिक करिए तो सब सेलेक्ट हो जाएगा। इसको कट कर लीजिए, ठीक है। तो आप देखोगे सिर्फ कॉलम के अंदर हो और सिंपली यहाँ पे लिखो आप कार्ड, कार्ड, ठीक है। और इसके अंदर एक क्लास और लगाओ और याद रखना आपको कुछ और नहीं कॉपी करना है क्योंकि आपका फॉर्म चला जाएगा, ठीक है। इतना मेहनत आपने की है तो कार्ड कार्ड बॉडी, ठीक है। अब बॉडी के अंदर वो सारी चीज़ें आप पेस्ट कर दो जो आपने कॉपी किया था। तो सिंपली आपने क्या किया, कार्ड बॉडी के अंदर पूरा फॉर्म बना दिया। तो आप इसको पहले भी लिख सकते थे बट मैंने ऐसे लिखना सम, सही समझा। अगर आप अब रिफ्रेश करोगे तो आप देखोगे आपका पूरा ये एक फॉर्म बन गया, ठीक है। थोड़ा सा इसमें आप और लगा सकते हो पैडिंग, तो हम लिखेंगे पैडिंग जो एक्स है वो फाइव कर देंगे, ठीक है। पैडिंग एक्स फाइव कर देंगे तो आप देखोगे हल्का सा पैडिंग और आ जाएगी, ठीक है। तो ये इस तरीके से आप फॉर्म को क्या कर सकते हो और अच्छे से डिजाइन कर सकते हो। इसमें शैडो वगैरह भी यूज कर सकते हो अगर आप डॉक्यूमेंटेशन देख सकते हो। तो मुझे लगता है वीडियो थोड़ा सा लंबी हो रही है बट हम लोग क्या कर सकते हैं, यहाँ पे आइकन यूज कर सकते हैं। सो, ये आप लोग का असाइनमेंट है। आप लोग क्या करिएगा, यहाँ पे एक साइन अप के ऊपर एक आइकन लगा के मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपका फॉर्म कितना अच्छा बन रहा है, कैसे बन रहा है। और सिंपली हम लोगों ने इसमें नया बार भी लगा लिया अपने प्रोजेक्ट में और हम लोगों ने रजिस्ट्रेशन पेज भी बना लिया। सो होपफुली आपको चीज़ें समझ में आ गई होंगी और थोड़ा सा डिज़ाइन करके मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए, या मुझे आप क्या कर सकते हो इंस्टाग्राम पे भी मैसेज कर दो। मैं फिर से आपको बता रहा हूँ, आपको दो चीज़ें करनी है। सबसे पहली चीज़ आपको यहाँ पे एक आइकन लगाना है इसके ऊपर, और साथ ही साथ में आप बैकग्राउंड भी कोई अगर अच्छा सा लगा लोगे तो उससे अच्छी बात क्या होगी। सो होपफुली आप दो काम करके मुझे क्या करोगे, कमेंट सेक्शन में बताओगे और या फिर मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज करोगे, और आईडी आपको लिंक सेक्शन में मिल जाएगी। सो, इस वीडियो में इतना रखते हैं। वीडियो ऑलरेडी इतनी चीज़ें करते करते लंबी हो ही जाती है भाई, इस चीज़ को आप समझिए थोड़ा, ठीक है। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को मेक श्योर सब्सक्राइब कर दीजिए, जिससे कि आपको मिल सके लेटेस्ट वीडियोस। Bye bye.